आज हम बनाएंगे आलो की सब्जी बनाएंगे बहुत अच्छी तेयार होती है आईए तो बनाना शुरूर करती है कि पूड़ी से खाने वाले आलू की सब्जा आलू की सब्जी खाने बहुत टेस्टी बनती है अगर आप इस तरीके से बनाऊगे तो आपकी सब्जी कोईल को हमें गर्म होने तक रखना है इस सब्जी को आप पूरी के साथ भी खा सकते हैं यह सब्जी खाने है बहुत टेस्टी लगती है तील गर्म होने के बाद इसमें तेज पता डालेंगे दूँ और इसमें डालेंगे हम जीरा अब डालेंगे इसमें जीरा जीलु को हम चटक में देंगे जीरा हमारा चटक सुका है अब इसमें डालेंगे लेशन अदरु का पेस्ट लेशन अदरु का पेस्ट के बाद डालेंगे हरी मिर्स दो खतिवी दो खतिवी हरी मिर्स अब इसमें डालेंगे बड़ा प्याज कता हुआ अब इसको हलका ब्रावन होने तक हमें पकाना है प्याज को इसको में हलका ब्रावन होने तक पकाना है अब इस सब्जी को हम पूडियों के साथ खा सकते हैं बहुत स्वादिस लग भी इस सब्जी आप प्याज को हमें हलका ब्रावन होने तक पका लिया है अब इसमें डालेंगे हम हंदी पाउडर अल्दी पाउडर लाल मिर्च पाउडर कसनीरी लाल मिर्च पाउडर सुखे धन्या पाउडर सुखे धन्या पाउडर इन समको हम लाल देंगे पकाएंगे अब डालेंगे इसमें हम एक बड़ा टमाटर कटा हुआ इसमें डालेंगे हम थोड़ा नमक स्वाद के निशाथ ताकि हमारी टमाटर भी गलने तक पकाना है इसको टमाटर हमारे गल चुपे हैं तो हम डालेंगे थोड़ा पान ही थोड़ा साथ मेरी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करें अब डालेंगे इसमें बॉइल की हुए आलू जिसको ने चील लिया था चार से पांच आलू लिए थे पानी आप चाहे तो घाड़ी रख सकते हो आप चाहे थे थे पदली रख सकते हो अपने साथ से रखना है आप चाहे तो इसमें थोड़ा आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं आप पानी थोड़ा और डालेंगे एक ब्लास पानी और डालेंगे कि हमें सब्जी को पांच मिनटा डख कर पकाना ऐसे अच्छी से बॉइल आने तक पकाना इसको मैं अधकर की पगाएंगे इसको अगर आप सब्जी हमारी बन के रैडी है अगर आप इस तरीके से सब्जी बनागों तो आपकी सब्जी कितम पर्फेक्ट बन की तियार होगी अब गैस को हम करेंगे पंद उससे पहले हम डालेंगे सब्जी बनाओगे तो आपकी आलो की सब्जी बहुती फर्फेक्ट बन के तियार होगी आपको हमारी रेसीपी कैसे लगी बताइएगा जरूर प्लीज मेरी चैनल को लाइक सब्सक्राइब से जरूर करें करिते पीरणे फिच को होगी जरी बन काम के साथ झालो के जरूरिक.南ी बम言तरा होगी रेस लागी बता॥तिएज चैनल किसी हम सक्राइब रेसा जरूर दालो करेंगे स्वली बताहा होगी निक